दादी नानी द्वारा बताए गए 20 किचन के टिप्स और ट्रिक्स। सबसे पहले है, पूरिया को खस्ता बनाने के लिए आटा गूंथते समय उसमें एक चम्मच सूजी या चावल का आटा ज़रूर मिला दें। नेक्स्ट है, अगर आप आटा फ्रिज में रखने वाले हैं तो उसके ऊपर घी लगा ले और फिर उसे ढक कर फ्रिज में रखें, इससे आटा ताज़ा बना रहेगा। नेक्स्ट है, आटे में एक छोटी चम्मच चीनी डालकर गूंथने से पूरियाँ फूली हुई बनेगी। नेक्स्ट है, पूरियाँ तलते वक्त गैस का फ्लेम हाई मीडियम रखें, इससे पूरियाँ अच्छी तरह फूलती हैं। नेक्स्ट है, आटा गूंथने के बाद आटे को 10 से 15 मिनट ढक कर रखें, इससे आपको रोटी मुलायम और फुली फुली बनेगी। नेक्स्ट है, आटा गूंथते वक्त आटे में एक साथ पानी डालकर ना गूंथे, आटे में थोड़े थोड़े पानी डालकर गूंथे, इससे आपकी आटा गीला नहीं होगा। नेक्स्ट है, ग्रेवी वाली सब्जी बनाते वक्त मसाले को कम से कम 10 से 15 मिनट भुने लो गैस में, इससे ग्रेवी स्वादिष्ट और गाढ़ी बनेगी। नेक्स्ट है, cooking करते वक्त गैस का फ्लेम मीडियम रखें, इससे गैस की बचत होगी, खाना जलेगी नहीं और खाना टेस्टी बनेगी। नेक्स्ट है, खाना बनाते वक्त खाने को ढक कर बनाए, इससे खाने में कोई भी चीज़ गिरेगी नहीं और गैस की बचत भी होगी। नेक्स्ट है, बिरयानी बनाने वक्त बिरयानी में खड़े मसाले को कूट कर डालें, इससे बिरयानी में मसाले का फ्लेवर उभर कर आएगी। नेक्स्ट है, एक बार आटा गूंथ लेने के बाद अंत में घी डालकर उसे दोबारा गूंथ ले, इससे आटा जल्दी सूखता नहीं है। नेक्स्ट है, आटा गूंथते समय पानी के साथ थोड़ा दूध मिला देने से रोटियां नरम और स्वादिष्ट बनती हैं। नेक्स्ट है, फटे हुए दूध से पनीर बना लेने के बाद आप बचे हुए पानी से आटा गूंथे, तंदूरी चपाती बहुत नरम बनेगी। नेक्स्ट है, पनीर को नरम करना हो तो गर्म पानी में नमक मिलाएं और उसमें पनीर को 10 मिनट के लिए ढक दे। नेक्स्ट है, प्याज को फ्राई करने के दौरान उसमें हल्की सी चीनी मिला देने से वो जल्दी ब्राउन हो जाते हैं। नेक्स्ट है, प्याज को काटने से पहले कुछ देर फ्रिज में रख दे, ऐसा करने से प्याज काटने के दौरान आंसू नहीं आएगी। नेक्स्ट है, चीज़ को कसने के दौरान वो चिपक जाता है, इससे बचने के लिए आप कद्दूकस करने वाले पर थोड़ा तेल लगा ले। नेक्स्ट है, ककड़ी या दाल के चीले बनाते वक्त बैटर में थोड़ा सा चावल आटा डालें, इससे कक ककड़ी और कुरकुरे बनेंगे। नेक्स्ट है, पकौड़ा बनाते वक्त पकौड़े के बैटर में थोड़ा सा चावल आटा डालें, इससे पकौड़ा कुरकुरे बनेंगे। नेक्स्ट है, भटूरे में खमीर उठाने के लिए उसमें सूखी ब्रेड चूरा करके मिलाए, जल्दी खमीर उठेगा। नेक्स्ट, इस तरह से दादी और नानी की बताए हुए कुछ किचन के टिप्स एंड ट्रिक्स है। धन्यवाद।